हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे आज हम बात करने वाले हैं होमोपैथिक क्रीम आर्निका के बारे में यह क्रीम जो है स्प्रेन और ट्रॉमेटिक इंजरी के लिए बहुत यह अच्छी क्रीम है और बुरूजस के लिए भी बहुत यह च चोट लग गई है ब्लेडिंग इसके अंदर ब्लेडिंग हो गई है जिसके वाज़ा से हमटोमा हो गया तो उस एरिये के लिए उस जगह पे यह अपलाई कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है इसको आपको रेजल्ट देखने को मिल सकता है इस क्रीम से तो दर्द के लिए बहुत अच्छी दवा है इसके क्रीम से भी आती हैं तो इसको आप एपलाई कर सकते हैं तो यहां पे हम आपको डाइग्राम शो कर रहे हैं और निका क्रेंग बुद बुद ब्रूज के लिए बूस पे नहीं जासे टॉप टॉपिकली यह एक लाई कर सकते जिस एरिये में अंदरुनी चोट लग में तो इसे रिखें करसकते हैं कि वो हिए की जो एक बलेक होजाती है तो अंदरुनी उना की कि वहां सब तिक्कटे होती हैं तो इसस एडरा सकते दिनके पूत कि किरीम को जब तक ये क्याल ना करें सॺ ज़यल से उस जगह पे आप इन से हल्दी ना हो जाए तब तक इसको अपलाई कर सकते हैं बस इसका आपको द्यान रखना है कि आर्निका को ओपेन वूर्ट्स के लिए कभी भी इसका यूज नहीं करना चाहिए अगर ओपेन वूर्ट्स है तो आप कलियंडूला या हीपेरिकby क्रीम को उप्लाई कर सकते हैं उस सिचुवेशन में लेकिन अगर ओपेन वूरrdस है तो आर्निका इस्तमाल आप बिल्कुल ना करें हम आपको इसको सजेस्ट नहीं करेंगे कि आप इसको ओपन वूंस में इसको अप्लाई करें तो यह आप बिल्कुल ना करें यह कुलोज वूंस जितनी भी है इसको आप अप्लाई कर सकते हैं हेड एंजरी हो गई हो उसमें भी आप माइनर हेंड हेड एंजरी है तो इसको आप एप्लाई कर सकते हैं उस एरे पर इंकल में स्प्रेंग कर गया है तो इसको आप एप्लाई कर सकते हैं जिसके वज़ाई से जॉइंट में दर्द होने लगता है तो यह आप एप्लाई कर सकत के आपको आरिका में बहुत आंगा से बहुत आराम मिलेगा अबacs好-oled users के बारे में बात कर लेते हैं हम तो आरिका का use minor head injury के लिए भी कर सकते हैंए अगर बच्चों में चोट लग जाती है घरों में क्या होताई दर्ड़ते रथे यह तो कहीं गिर गिल जाने से उन पर सर में चोट लग गई हो तो इसको आप एपलाई कर सकते हैं उसे जगा पर कामन बुरूजस के लिए भी इसको एपलाई कर सकते हैं या फिर बैक पेन हो गया है बैक पेन है किसी पर संको अगर कमर में दर्द हो गया है फ्राम ओवर लिफ्टिंग से ओवर आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें